हेलो एवरीवन, दृष्टि के टीचिंग एग्जाम यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं गीतांजलि शुक्ला। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम यहाँ DSSSB के ज्योग्राफी सेगमेंट पर चर्चा कर रहे हैं, यानी दिल्ली अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड। इस एग्जाम में भूगोल से संबंधित वे सभी प्रश्न, वे सभी टॉपिक जो आपकी परीक्षा की तैयारी के लिहाज से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, उन टॉपिक्स पर हम यहाँ चर्चा करते हैं। तो बेसिकली हम उन टॉपिक के कंसेप्ट को जानने की कोशिश करते हैं और साथ में उनसे जुड़े हुए उन फैक्ट्स को देखते हैं जो इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं या आगामी परीक्षा में इन फैक्ट्स के पूछे जाने की संभावना हो सकती है। ठीक है, तो इससे पहले हमने कई इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ऑलरेडी कवर कर रखे हैं, जैसे ब्रह्मांड की उत्पत्ति, निहारिका क्या है, सौरमंडल क्या है, सौरमंडल में विभिन्न ग्रहों का वितरण, कौन-कौन से ग्रह किस सीरीज में पाए जाते हैं। फिर हमने पृथ्वी के बारे में विस्तार से पढ़ा है, पृथ्वी की विभिन्न गतियों के बारे में जाना, घूर्णन गति, परिक्रमण गति, पृथ्वी की ही आंतरिक संरचना को भी हमने विस्तार से देखा। फिर पृथ्वी के मूवमेंट को पढ़ा, जिसमें इसके मूवमेंट में जो बहिर्जात बल है और अंतर्जात बल है, ये क्या होते हैं, इनसे किस प्रकार की अन्य क्रियाएं उत्पन्न होती हैं, ये भी हमने देखा है। ठीक है, फिर हमने पृथ्वी की गतियों के सापेक्ष ही आगे बढ़ते हुए पृथ्वी के विभिन्न क्रियाकलापों को देखा। क्रियाकलापों में ध्यान रखिएगा, जो पृथ्वी की बाहरी सतह है, इस बाहरी सतह में जो उच्चावचों का निर्माण होता है, इन उच्चावचों यानी पर्वत, पठार, मैदानों के बारे में हमने पढ़ा और कैसे आगे हम इस क्रम में बढ़ते गए कि बहते हुए जल के माध्यम से अलग-अलग प्रकार की जो आकृतियां बनती हैं, उन आकृतियों में हमने डेल्टा को पढ़ा था, है ना। लास्ट क्लास में हमने क्या पढ़ा था? डेल्टा को। डेल्टा क्या होता है हमने जाना है। डेल्टा के बारे में हमने कई इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन पढ़ी है, जैसे कि किन दशाओं में डेल्टा का निर्माण होता है, यानी इसके लिए आवश्यक दशाएं क्या-क्या हैं। आप चाहें तो ये सारी वीडियोस आपको Drishti Teaching Exams में मिल जाएंगी। यूट्यूब चैनल पर विजिट करिए और ये अपनी सारी इन टॉपिक्स को आप पढ़िए ताकि आपके कंसेप्ट क्या हो, बेहतर हो। ठीक है, आज की क्लास में हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज की क्लास में हम डेल्टा के ही आगे यानी विस्तारित रूप को देखेंगे, यानी डेल्टा के निर्माण की दशाओं के साथ साथ उसकी ग्रोथ के साथ ही कैसे डेल्टा की वृद्धि होती है। एक और इंपॉर्टेंट चीज है डेल्टा के प्रकारों के बारे में, डेल्टा के वर्गीकरण के बारे में। दरअसल हम आज की क्लास में यही पढ़ने वाले हैं, डेल्टा का वर्गीकरण। वर्गीकरण मतलब कि आखिर डेल्टा को कितने हिस्सों में डिवाइड किया गया है। हमने पहले भी पढ़ा था कि डेल्टा अपने आकार के आधार पर, बनावट के आधार पर कई प्रकार का होता है। ठीक है, ठीक है। तो बेसिकली हम क्या देखेंगे, सबसे पहले हम देखेंगे डेल्टा का आकृति या आप कह सकते हैं कि आकार के आधार पर वर्गीकरण, ठीक है। तो आकार के आधार पर जब हम डेल्टा के प्रकारों के बारे में पढ़ेंगे तो सबसे पहला प्रकार आता है चापाकार डेल्टा, ठीक है, जिसे जिसे धनुषाकार डेल्टा भी कहा जाता है, ठीक है। तो पहला प्रकार क्या होगा? आकृति के आधार पर चापाकार डेल्टा किस प्रकार का होता है, क्या है, कौन सी नदी इसका बेस्ट एग्जाम्पल है, ध्यान रखेंगे, हम इसके बारे में भी चर्चा करेंगे, कौन सी नदी चापाकार डेल्टा का निर्माण करती है, ठीक है। दूसरा हम पढ़ेंगे पंजे के आकार का, पक्षियों के पंजे के आकार का डेल्टा, बर्ड फुट डेल्टा जिसे क्या कहा जाता है, ठीक है। तो हम दूसरे प्रकार के रूप में किसे पढ़ेंगे? पक्षियों के पंजे के आकार के डेल्टा को, जिसे कहा जाता है पंजाकार डेल्टा, पंजाकार डेल्टा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। कुछ ये इंपॉर्टेंट डेल्टा में से हैं और कुछ महत्वपूर्ण नदियां हैं जिस प्रकार के डेल्टा का निर्माण करती हैं, ठीक है। इसे आर्क्यूएट डेल्टा कहा जाता है, जिस इसे बर्ड फुट डेल्टा कहा जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, कुछ डेल्टा के नाम है जो आपको ध्यान रखने चाहिए, हो सकता है आपसे कहीं पूछ ले या हो सकता है कई बार इंग्लिश में लिखकर आ जाए बर्ड फुट डेल्टा, डेल्टा, ठीक है। थर्ड, आकृति के ही आधार पर कि आखिर उसकी बनावट कैसी है, वह दिखता कैसा है, इस, इसी आधार पर जो तीसरा प्रकार है वह है ज्वार नद डेल्टा। ध्यान रखिएगा, ज्वार नद डेल्टा। इसे ज्वारनद डेल्टा क्यों कहा जाता है, हम आगे इसके बारे में पढ़ेंगे। जब भी ज्वारनद शब्द आता है इसका मतलब हम एस्चुरी, एस्चुरी से निर्मित डेल्टा की बात कर रहे हैं, यानी आप क्या कह सकते हैं, एस्चुरियन डेल्टा, ठीक है। तो इसी ज्वारनद डेल्टा को हम क्या कह सकते हैं, एस्चुरियन डेल्टा। ये आपको ध्यान रखना है इनके, हो सकता है आपको कई बार इसका नाम ऐसे ही लिखकर मिल जाए एस्चुरियन डेल्टा के रूप में, ठीक है। एंड द फोर्थ वन, जो आ, प्रकार हमने कहे कि आकृति के आधार पर जो डेल्टा है, आकृति के आधार पर डेल्टा के प्रकारों को हम यहाँ पढ़ रहे हैं, जिसमें पहला चापाकार, दूसरा पंजाकार, तीसरा ज्वारनद डेल्टा है, चौथा जो इसका प्रकार है वह रुंडित डेल्टा के नाम से जाना जाता है, रुंडित डेल्टा, ठीक है। रुंडित डेल्टा के अलावा जो पांचवा प्रकार है वह है पालीयुक्त डेल्टा, यानी रुंडित डेल्टा को पालीयुक्त डेल्टा नहीं कहते, पालीयुक्त डेल्टा, ठीक है। आ, जब आपसे पूछा जाए रुंडित डेल्टा को किसका और दूसरा क्या नाम है, तो आपको ध्यान रखना है चूंकि कटे फटे डेल्टा के रूप में इसका निर्माण होगा तो कई भागों में डिवाइड हो जाएगा, तो इसे भनाकार डेल्टा भी कहते हैं। तो पालीयुक्त डेल्टा दरअसल एक अलग डेल्टा का प्रकार है। जब आपसे पूछा जाए कि रुंडित डेल्टा का अलग नाम क्या है तो आप ध्यान रखें भग्नाकार डेल्टा। क्यों? क्योंकि अलग हिस्सों में क्या है, विभाजित हो गया है। एक डेल्टा है जो कि भग्न हो गया है, इस वजह से इसे भग्नाकार डेल्टा कहते हैं। ठीक है, तो जो पांचवा प्रकार है वह है पालीयुक्त डेल्टा। हम इन डेल्टाओं के बारे में विस्तार से चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले देखते हैं चापाकार डेल्टा के बारे में। जब हम बात करेंगे चापाकार डेल्टा के बारे में, यानी हम एक ऐसी नदी के माध्यम से निर्मित डेल्टा की बात कर रहे हैं जिसका बहाव क्या होगा, मध्य में अधिक होगा। इसका मतलब चाप के आकार, चाप का निर्माण कैसे होता है, कुछ इस तरीके से, यानी नदी यहां से बहकर आ रही है, मुख्य नदी, ठीक है, और कुछ इस तरीके से उसकी धाराएं बनी हैं जो ऐसे धनुराकार या धनुषाकार आकृति ऐसे बना रही है, चाप के आकार की आकृति बना रही है, ठीक है, अर्क बन रहा हो, ठीक है, चाप। इस वजह से इसे क्या कहते हैं, चापाकार डेल्टा कहा जाता है। तो अब यहां पर प्रश्न ये उठता है कि किस प्रकार की नदी चापाकार डेल्टा का निर्माण कर सकती है। नदी का फ्लो होना क्या है, जरूरी है, क्योंकि नदी चापाकार डेल्टा में देखिए नदी का जो जल है, ठीक है, वो प्रवाहित होकर धाराओं में क्या है, विभाजित है, इस तरीके से। चापाकार डेल्टा की खास विशेषता आपको यह ध्यान रखनी है कि मध्य में यहाँ मलबा अधिक होता है, मध्य में मलबा अधिक होता है। जो चापाकार डेल्टा के किनारे हैं, कोने हैं, किनारे, ये क्या है, संकरे होते चले जाते हैं, संकरे होते चले जाते हैं। ये यहां पर क्या हो गया है, भाग उभरा होगा, यह हिस्सा क्या होगा, संकरा होगा। यानी इसके जो किनारे हैं, इसकी जो बाउंड्रीज है, ध्यान रखिएगा, मध्य में विस्तारित होगी, जो किनारे वाले हिस्से हैं ये क्या हो जाएंगे, संकरे हो जाएंगे। तो जब हम चापाकार डेल्टा की विशेषताओं के बारे में बात करेंगे कि किन्हें आप धनुषाकार या चापाकार डेल्टा कहेंगे, तो ध्यान रखिएगा कि ये वृत्त के चाप के रूप में आपको दिखाई देंगे, ठीक है। तो वृत्त के एक ऐसा डेल्टा या डेल्टा का वह प्रकार जहां वृत्त के चाप या धनुषाकार आकृति दिखाई दे, धनुषाकार आकृति दिखाई दे, और हम इस प्रकार के डेल्टा को ही क्या कहते हैं, चापाकार डेल्टा कहते हैं या धनुषाकार डेल्टा कहते हैं, ठीक है। अब इसमें सर्वाधिक ध्यान रखिएगा विस्तार कहां पर है, इसका सर्वाधिक विस्तार है मध्य में। तो इसके लिए एक, एक और खास चीज ध्यान रखिएगा कि सर्वाधिक विस्तार कहां पर पाया जाएगा, मध्य में, जबकि किनारे क्या हो रहे हैं इसके, कौन किनारे कॉर्नर वाले हिस्से क्या हो रहे हैं, संकरे होते चले जाते हैं। ठीक है, चापाकार डेल्टा की कुछ खास विशेषताओं में आपको ध्यान रखना है। तो नदी की जो, तो यह नदी है, ये नदी की जो मुख्य धारा है, मुख्य धारा के माध्यम से ही मलबा यहाँ निक्षेपित हो रहा है। और ध्यान रखिएगा, जो मलबा यहाँ निक्षेपित हो रहा है जिससे चापाकार डेल्टा का निर्माण हो रहा है, ये मलबा बड़े बड़े कणों से निर्मित है। यानी जिस पदार्थ के माध्यम से या जिस पदार्थ के निक्षेपित होने से चापाकार डेल्टा का निर्माण होता है वह बड़े वाले कण होते हैं, जिन्हें आप बजरी के रूप में जानेंगे। यानी चापाकार डेल्टा के निर्माण के लिए बड़े कण, पदार्थों के बड़े कण जिम्मेदार होंगे जो निक्षेपित होते चले जाएंगे, जैसे बजरी, जैसे रेत के कण। ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये इनकी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ये आपको ध्यान रखना है। एक और बात ध्यान रखें कि जो समुद्र की लहरें हैं, समुद्र की लहरें हैं, ये इस चापाकार डेल्टा के जो मध्य भाग है उसको अपनी ओर खींचकर इसके निर्माण करने में क्या हो जाती हैं, सहायक हो जाते हैं। ठीक है, तो मध्य की लहरें। लेकिन अभी आप एक और प्रकार पढ़ेंगे जिसमें इसकी लंबाई और अधिक होती है। चापाकार डेल्टा के अलावा एक और डेल्टा है जिसमें ये डेल्टा क्या है और आगे की ओर विस्तारित लंबा होता चला जाता है। इस, इस डेल्टा में तो चौड़ाई काफी अधिक है, अभी अगले प्रकार में हम देखेंगे इसकी लंबाई अधिक हो जाएगी। ठीक है, तो अभी यहाँ पर जो मध्य भाग है वह विस्तारित है, मलबा यहाँ इकट्ठा होगा, मध्य भाग विस्तृत होगा, किनारे इसके संकरे होंगे। चाप के आकार की आकृति आप देख रहे हैं डेल्टा में। यहाँ पर ये डेल्टा कहाँ पर जाकर मिल जाएगा, समुद्र या सागर में। ठीक है, और ये मुख्य धारा है नदी की जो आगे आकर डेल्टा का निर्माण कर रही है। हमने देखा पदार्थ इसमें बड़े बड़े आकार वाले पदार्थ से निर्मित यहाँ पर निक्षिप्त डेल्टा का निर्माण होगा, बजरी या रेत जैसे कण इसमें शामिल हो सकते हैं। ठीक है, बेस्ट एग्जाम्पल की जब हम बात करेंगे, ये तो हमने देख लिया बड़े कणों से इसका निर्माण होता है। बेस्ट एग्जाम्पल इसका है नील नदी का डेल्टा। एग्जाम्पल के तौर पर ध्यान रखिएगा, नील नदी का डेल्टा, नाइजर नदी का डेल्टा, राइन नदी का डेल्टा, ये इसके किसके एग्जाम्पल है, ध्यान रखें चापाकार डेल्टा के एग्जाम्पल हैं, जिसमें नील नदी का डेल्टा सबसे बेहतरीन डेल्टा है, चापाकार सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल है चापाकार डेल्टा का। हेरोडोटस की यदि हम बात करते हैं तो इन्होंने ही नील नदी के डेल्टा के आकृति को देखकर इसे क्या कहा, डेल्टा कहा, इसे ग्रीक अक्षर डेल्टा का नाम दिया था। ठीक है, ध्यान रखिएगा, चापाकार डेल्टा के आधार पर इसे, बनावट के आधार पर इसे चापाकार डेल्टा कहते हैं। ठीक है, हेरोडोटस ने दरअसल नील नदी के ही डेल्टा का विस्तार देखा था सबसे पहले, उसके बाद फिर डेल्टा नामक आकृति पर चर्चा हुई कि विभिन्न प्रकार की जो नदियां हैं ये मुहाने में जाकर डेल्टा का निर्माण करती हैं। ये ध्यान रखिएगा कि जब हम चापाकार डेल्टा की बात करते हैं तो ये डेल्टा अलग अलग नदी के आधार पर कितना पदार्थ वे बहाकर ला रही हैं, कितनी लंबाई से नदियां बहकर आ रही हैं, इस आधार पर ये जो डेल्टा की लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई है, ये सब अलग अलग होती है। तो ध्यान रखिएगा, डेल्टा का आकार अलग अलग हो सकता है। ये किस पर डिपेंड करता है? नदियों पर डिपेंड करता है, कहाँ से कितनी लंबाई से बहकर आ रही है, उसमें उसकी मुख्य जल कितनी है, उसकी धाराएं कितनी हैं और वह कितना अधिक जल बहाकर लाती है साथ में। ठीक है, तो अलग अलग प्रकार के अलग अलग आकार के डेल्टा आपको देखने को मिलेंगे। ये तो हमने बात की चापाकार डेल्टा के बारे में। हम अगले डेल्टा के बारे में चर्चा करते हैं। ध्यान रखिएगा, इसे आपको अर्धवृत्ताकार डेल्टा भी कहते हैं क्योंकि वृत्त का आधा हिस्सा है, धनुषाकार डेल्टा भी कहते हैं और इसे हम चापाकार डेल्टा भी कहते हैं। अलग और अगले प्रकार की हम चर्चा कर लेते हैं। दूसरा जो हमारा प्रकार है पंजाकार delta, foot bird foot delta. जब हम पंजाकार डेल्टा की बात करते हैं, यानी हम एक ऐसे डेल्टा की बात कर रहे हैं जिसका आकार पंजे के नुमा हो या पंजा नुमा हो। पंजा यानी किसी पक्षी का पैर, उसका पंजा। ठीक है, कैसे होगा ये? इसमें मुख्य नदी है, मुख्य नदी, इसके अलावा ये कई अन्य धाराओं में बंटी है, कुछ इस प्रकार। ठीक है, ऐसा भी हो सकता है इस नदी में, इस डेल्टा में कि एक जो मुख्य नदी है यह, इस मुख्य मुख्य नदी है यह, इसकी ये धाराएं हैं, इस धारा के पास भी छोटे छोटे कण में मलबे मलबा क्या हो गया हो, इकट्ठा हो गया हो। ठीक है, यह आगे की ओर पंजे की नुमा आकृति बनाती हुई क्या है, विस्तारित है। ठीक है, ये कहाँ है, सागर की ओर ये क्या हो गया, हिस्सा मिला हुआ है। यानी अब इस आकार में देखिए जो डेल्टा की लंबाई है वह क्या हो गई, और बढ़ गई है। ठीक है, इसी आकृति की वजह से इसे चापाकार डेल्टा, माफ कीजिएगा, पंजाकार डेल्टा कहा जाता है। वर्ड के पंजे के नुमा आकृति की वजह से इसे क्या कहा जाता है, पंजाकार डेल्टा कहा जाता है। इसके बारे में हम थोड़ा सा इंफॉर्मेशन देखते हैं। पंजाकार डेल्टा के बारे में जब आपसे पूछा जाए कि इससे रिलेटेड कौन कौन से आपको फैक्ट नोट करने होंगे, तो ध्यान रखिएगा, पक्षी के पंजे की आकृति के अनुसार है कि जैसा दिखता है आपको, इस वजह से इसे क्या कहेंगे हम, पंजाकार डेल्टा। और इस डेल्टा का निर्माण बारीक कणों के फलस्वरूप होता है। बारीक कणों के बारीक कणों के निक्षेपण की वजह से, बारीक कणों के मुहाने के बाद देखिए ये जब बारीक कण होंगे यानी नदी का बहुत तेज वेग है, बारीक कण हैं जो आगे तक विस्तारित हो जाएंगे, इस वजह से इस डेल्टा की लंबाई बढ़ जाती है। नदी का वेग यदि अधिक है, इसका मतलब ये कण बहुत दूर तक आगे सागर में जाकर मिलेंगे। ठीक है, और सागर में जाकर मिलने से पहले ही इसकी लंबाई क्या हो गई, बढ़ गई। साथ में जो सागरी लहरें हैं वे भी इस हिस्से को खींचने की कोशिश करेंगी, तो इस वजह से ध्यान रखें कि नदी का वेग अधिक है, सागर की लहरें इसे खींच रही हैं, इस वजह से इस डेल्टा का लम, इस डेल्टा डेल्टा की लंबाई अधिक होती है। ठीक है, सबसे पहली बात, बारीक कणों की वजह से इसका निर्माण होता है, तो बारीक कणों से जो पदार्थ नदी बहाकर लाती है, अवसाद बहाकर लाती है, उसमें जो बजरी है उसके फलस्वरूप तो चापाकार डेल्टा का निर्माण होगा। जो छोटे छोटे बारीक कण बचते हैं, उन बारीक कणों के बाद, हालांकि दूसरी नदी में ध्यान रखिएगा ये दूसरी नदी में इसका फॉर्मेशन होता है, ठीक है, तो बारीक कणों के माध्यम से पंजाकार डेल्टा का निर्माण होता है। यानी जल के साथ जो कण घोल के रूप में आगे आए हैं, घोल के रूप में आगे तक विस्तारित हो गए हैं, उनके माध्यम से किसका निर्माण होता है, पंजाकार डेल्टा का निर्माण होता है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। जो इसमें जो भी पंजाकार डेल्टा का फॉर्मेशन हो रहा है इसमें चूना आपको अधिक दिखाई देगा, ठीक है, तो जो चूना की मात्रा है वो इस प्रकार की डेल्टा में अधिक दिखाई देगा। क्यों? क्योंकि इसके जो छोटे छोटे कण हैं चूने के, वे बहुत अधिक छोटे और बारीक होते हैं, ये ध्यान रखना है। तो इसके माध्यम से एक तो नदी का वेग अधिक है, नदी का वेग अधिक है यानी छोटे छोटे कण क्या हो गए, बहकर आगे की ओर आ गए, यानी अब इसमें लंबे आकृति वाले डेल्टा का निर्माण हो रहा है। ध्यान रखिएगा, कुछ जो धाराएं नदी की ये अलग से निकली हुई हैं, इनमें भी छोटे छोटे कण इकट्ठे हो गए, किसके आकार के, उंगलियों के जैसे, इसलिए इसे मानव की उंगलियों की तरह इकट्ठे हो जाते हैं, इसलिए इसे अंगुलियाकार डेल्टा भी कहा जाता है। तो डेल्टा का ये एक और, इसमें यदि आपसे नाम पूछा जाए तो ध्यान रखिएगा, मानव की उंगलियों के आकार के आधार पर छोटी छोटी आकृति यहाँ दिखाई देती है, जिस वजह से इसे अंगुलियाकार डेल्टा भी कहा जाता है। ठीक, चूना पत्थर की अधिकता है, छोटे छोटे बारीक कणों से इसका निर्माण हुआ है। ठीक है, और ये अन्य डेल्टा की तुलना में क्या होते हैं, कुछ लंबे होते हैं। इनकी आकृति क्या होती है, कुछ लंबी होती है अन्य डेल्टा की तुलना में, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, और इसमें जो नदी है वह कहीं बहुत दूर जाकर सागर में मिलती है, सागर में मिलती है। और जैसे ही नदी चूंकि अपने आप बहुत तेज वेग से आ रही है, बहुत दूर जाकर सागर में मिलती है, तो इस डेल्टा का निर्माण की जो आकृति है वह क्या हो जाती है, लंबी हो जाती है। ठीक है, तो ये था दूसरा प्रकार। तीसरे प्रकार की बात करें, ज्वारनद मुख डेल्टा। ज्वार ध्यान रखें, क्यों? क्योंकि जो ज्वार नदी यानी एस्चुरी है, इस एस्चुरी के माध्यम से इस डेल्टा का निर्माण होता है, इस वजह से इसे क्या कहा जाता है, ज्वार नद मुख डेल्टा। अब हम इसे देखते हैं कि कैसे ज्वारनद मुख के माध्यम से इस डेल्टा का निर्माण होता है। हम सभी जानते हैं, जब आपसे पूछा जाए कि कौन से ज्वारनद मुख डेल्टा, यानी हम एक ऐसे डेल्टा की बात कर रहे हैं जिनका निर्माण ज्वारनद मुख के भर जाने की वजह से होगा, यानी किसी नदी में ये ज्वारनद मुख वाला हिस्सा है, वह हिस्सा जो कहां पर है, मग्न है, यानी मग्न तट वाला जो हिस्सा है उसे ही हम क्या कहते हैं, ज्वारनद मुख कहते हैं। यानी जब आपसे कभी पूछा जाए ज्वारनद मुख यानी एस्चुरी क्या होती है, तो इसका बिल्कुल साधारण सा आपको एक जवाब देना है क्या, कि यह नदियों का वह मुहाना है या नदी का वह मुहाना है जो क्या होता है, मग्न तट होता है। इसका मतलब वह हिस्सा कहां पर है, पानी से भरा हुआ है, जल से भरा हुआ है। ध्यान रखिएगा, नदी का वह मुहाना जो क्या है, जल से भरा हुआ है, आप इसे कह सकते हैं जलमग्न है। ठीक है, तो नदी का वह मुहाना जो जलमग्न हो, जलमग्न हो और साथ में वहां पर आकर अवसाद क्या हो जाएं, इकट्ठे हो जाएं। ठीक है, तो नदी का यह वह मुहाना है लास्ट में जाकर जो सागर से क्या है, जलमग्न है, भरा हुआ है, और यहाँ पर अवसाद इकट्ठे हो जाएं, तो इस प्रकार से जिस डेल्टा का निर्माण होता है उसे एस्चुरियन डेल्टा या ज्वारनद मुख डेल्टा कहा जाता है। ठीक है, तो इसका एक बहुत ही सिंपल सा एग्जाम्पल था, नदी का वह मुहाना जो जलमग्न हो। अब इसमें भी जलमग्न हिस्से पर क्या हो जाए, अवसाद, या कह सकते हैं नदी द्वारा बहाए गए जो पदार्थ हैं वे क्या हो जाएं, पदार्थ निक्षेपित हो जाएं। तो पदार्थ के निक्षेपण से, ज्वारनद मुख में पदार्थ के निक्षेपण से ज्वारनद मुख डेल्टा का निर्माण होता है। इस प्रकार के डेल्टा की निर्मित होती है, इन्हें हम ज्वारनद मुख डेल्टा कहते हैं। ठीक है, तो मलबा कहाँ पर इकट्ठा हो रहा है, मलबे का जो निक्षेपण हो रहा है वह कहाँ हो रहा है, एस्चुरी में हो रहा है, ज्वारनद मुख में ही हो रहा है। तो इसके भरने की वजह से, ज्वारनद मुख के मलबे के माध्यम से, नदी के मलबे के माध्यम से भरने की वजह से जिस डेल्टा का निर्माण होगा उसे ज्वारनद मुख डेल्टा कहते हैं। देखिए, जब आपसे पूछा जाए कि पंजाकार डेल्टा का एग्जाम्पल क्या है, तो ध्यान रखिएगा मिसिसिपी नदी। मिसिसिपी नदी का जो डेल्टा है वह पंजाकार डेल्टा का एग्जाम्पल है, इसका बेस्ट एग्जाम्पल है मिसिसिपी नदी। कहां पर जाकर इसका निर्माण करती है, गल्फ ऑफ मैक्सिको में, गल्फ ऑफ मैक्सिको में। और अभी हम क्या पढ़ रहे थे, ज्वारनद मुख डेल्टा। इसका बेस्ट एग्जाम्पल जब आपसे पूछा जाए भारत में, तो नर्मदा और तापी नदी के बारे में सुना होगा आपने। नर्मदा नदी का जो डेल्टा है वह ज्वारनद मुख डेल्टा का एग्जाम्पल है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, इसके अलावा आपने मैकेंजी रिवर के बारे में सुना होगा, सेन नदी के बारे में सुना होगा। ये सभी रिवर्स मैकेंजी, सेन, ये बेस्ट एग्जाम्पल है किसके, वर्ल्ड लेवल पर ध्यान रखिएगा, यानी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ज्वारनद मुखी डेल्टा के। ठीक है, फिर ज्वारनद मुखी डेल्टा के अलावा जो डेल्टा का चौथा प्रकार हमने नोट किया था कि किस प्रकार का डेल्टा जो आगे जाकर धाराओं में तो विभाजित है, लेकिन क्या होगा, डेल्टा कट छटकर डिवाइड हो जाएगा, कट छटकर क्या हो जाएगा, बट जाएगा, और इसे हमने एक नया नाम दिया था रुंडित डेल्टा।
ठीक है, रुंडित डेल्टा जिसे हम आ, एक और नाम से भी बुला सकते हैं भग्नाकार डेल्टा। क्यों? अब यहाँ पर जो डेल्टा की आकृति है वह क्या हो गई, कट छंट गई, भग्नित हो गई। माने एक डेल्टा पहले से था, एक डेल्टा का निर्माण पहले से हुआ था, ठीक है। अब यह डेल्टा क्या हो गया, लहरों की बहुत तेज बहाव आया लहरों का, तो ये क्या हो गया, हिस्सा कट गया, ठीक है। फिर यहां से भी मान लीजिए बहुत तेज लहरों का बहाव आ गया, यह हिस्सा भी क्या हो गया, कट गया, ठीक है। या जो मुख्य धारा छोटी सी धाराओं में विभाजित थी, अब ये इस धारा में किसी भी प्रकार का कोई जल नहीं आ रहा है, ठीक है, मान लीजिए। अब इस प्रकार की जो डेल्टा का निर्माण हो रहा है इसे ही क्या कहा जाएगा, रुंडित डेल्टा कहा जाएगा। इसे ही हम भग्नाकार डेल्टा कहते हैं। तो डेल्टा को काट छाट कर जो बहाकर, मान लीजिए काट छाट कर बहाकर कुछ हिस्सा क्या हो जाए, ले जाए, ले जाया जाए, ठीक है। अब इससे जो डेल्टा का फॉर्मेशन लास्ट में बचता है, काट छाट कर बहाकर अंत में क्या हो गया, इसके बाद जो निर्मित होती है डेल्टा की, अब इस डेल्टा को कहा जाएगा भग्नाकार डेल्टा। क्यों कहा जाएगा? कट छटने के बाद इस डेल्टा का निर्माण हुआ है, ठीक है। कटने और छटने के बाद इस डेल्टा का निर्माण हुआ है, इसे हम रुंडित डेल्टा या भग्नाकार डेल्टा कहते हैं। एग्जाम्पल के रूप में जो गंगा नदी का पश्चिमी हिस्सा है, आपने देखा होगा गंगा नदी हुगली वाले हिस्से में, पश्चिम बंगाल में हुगली वाले हिस्से में जो डेल्टा बचा है, अब उसे दरअसल रुंडित डेल्टा के एग्जाम्पल के तौर पर देखा जाता है, ठीक है। तो इसका जो अगला पांचवा प्रकार है, ध्यान रखिएगा, आकृति के ही आधार पर जो पांचवा प्रकार है वह है क्षीणाकार डेल्टा। अंत में बिल्कुल क्षीण रूप में बचा जो क्षीणाकार डेल्टा, कैसे बचा? बिल्कुल अंत में क्षीण रूप में, अंत में बिल्कुल खत्म होते होते। यानी आप क्या कह सकते हैं कि पहले जो मुख्य नदी का, जैसे जो मुख्य नदी बह के आ रही थी, इस मुख्य नदी के माध्यम से एक डेल्टा का निर्माण मान लीजिए हो रहा था, ठीक है। और जैसे ही मुख्य नदी द्वारा निर्मित जो डेल्टा का विस्तार है, यह मुख्य नदी द्वारा निर्मित डेल्टा का जो विस्तार है यह रुक जाए, डेल्टा का विस्तार रुक जाए, इस प्रकार के डेल्टा को क्या कहते हैं, क्षीणाकार डेल्टा कहा जाता है। यानी मुख्य नदी के माध्यम से जो डेल्टा का निर्माण हो रहा था, अब इस डेल्टा का निर्माण क्या हो जाए, रुक जाए, तो इसकी कहा, क्या कहा जाता है, क्षीणाकार डेल्टा। क्यों कहा जाता है? क्योंकि देखिए जो जितने भी मुख्य नदियां हैं जो चापाकार डेल्टा बनाती हैं, जो पंजाकार डेल्टा बनाती हैं, कहीं कहीं ज्वारनद मुख्य डेल्टा बनाती हैं। खासतौर पर ध्यान रखिएगा जो चापाकार डेल्टा है, जो आ, पंजाकार डेल्टा है, इन डेल्टा का विस्तार भी हो रहा है, ये आगे की ओर बढ़ भी रहे हैं। ध्यान रखिएगा ये आगे की ओर क्या हो रहे हैं, प्रतिवर्ष इन डेल्टा में विस्तार हो रहा है, ये आगे समुद्र की ओर बढ़ रहे हैं। वैसे ही अगर हम कहें क्षीणाकार डेल्टा के बारे में तो इसे बढ़ना चाहिए, लेकिन नहीं, इसलिए इस, इसका नाम क्या है, क्षीणाकार डेल्टा। क्यों? क्योंकि इसका विस्तार क्या हो गया है, रुक गया है, तो इसलिए इसे क्षीणाकार डेल्टा कहा जाता है। इसके अलावा यदि हम आ, ओवरऑल डेल्टा देखें कि किसी डेल्टा का कितना विस्तार हो रहा है और कितना नहीं हो रहा है, यानी विस्तार के आधार पर यदि हम डेल्टा देखें तो विस्तार के आधार पर विस्तार के आधार पर विस्तार के आधार पर डेल्टा दो प्रकार का होता है। यानी किसी डेल्टा का किस तरीके से विस्तार हुआ इस आधार पर डेल्टा का विस्तार के आधार पर दो प्रकार हैं। पहला वर्धमान, ठीक है, वर्धमान यानी लगातार जिसका विस्तार क्या हो रहा हो, हो रहा हो, चल रहा हो, निरंतर निरंतर हो। तो ध्यान रखें जो विस्तार के आधार पर हम डेल्टा की बात करेंगे तो उसमें पहला प्रकार हो जाएगा वर्धमान डेल्टा, यानी एक ऐसे डेल्टा की बात कर रहे हैं जिसका लगातार क्या हो रहा है, विस्तार हो रहा है, ठीक है। जब डेल्टा का सागर की ओर लगातार क्या हो रहा हो, विस्तार हो रहा हो, तो इसे हम वर्धमान डेल्टा कहते हैं। और दूसरा इसमें हो जाएगा अवरोधित डेल्टा, इसमें दूसरा प्रकार हो जाएगा क्या, अवरोधित डेल्टा, यानी एक ऐसा डेल्टा जो क्या, जिसके बीच में अवरोध आ गया हो और उसका विस्तार क्या हो गया हो, रुक गया हो। तो जब डेल्टा का विस्तार क्या हो जाए, रुक जाए, तो इसे हम अवरोधित डेल्टा कहते हैं। तो कभी-कभी सागरी लहरों की वजह से डेल्टा को, डेल्टा के मलबे को लेकर चली जाती हैं, तो उस डेल्टा का फिर आगे विस्तार नहीं हो पाता, इस वजह से इन्हें हम क्या कह देते हैं, अवरोधित डेल्टा कह देते हैं। जब आपको ग्रोइंग यानी वर्धमान डेटा के बारे, डेल्टा के बारे में पूछा जाए तो आपको ध्यान रखना है कि इसमें लगातार इसका क्या हो गया, अधिकांश नदियां क्या होती हैं, आगे बढ़ती जाती हैं, प्रगतिशील होती जाती हैं, तो इन्हें प्रगतिशील डेल्टा भी कहते हैं। नदियां चूंकि लगातार डेल्टा का निर्माण करती जाती हैं, आगे इसे बढ़ाती जाती हैं, तो इन्हें हम वर्धमान डेल्टा भी कहते हैं। ग्रोइंग डेल्टा बेसिकली ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो विस्तार के आधार पर दो, वर्धमान डेल्टा और अवरोधित डेल्टा। एक तो जिसमें विस्तार लगातार होता रहता है प्रगतिशील डेल्टा कहते हैं, और अधिकांश नदियां वर्धमान डेल्टा का ही निर्माण करती हैं क्योंकि उन नदियों का उन नदियों की जो डेल्टा है उसका विस्तार होता रहता है। बहुत ही कम नदियां हैं जहां पे अवरोधित हो जाती हैं। मान लीजिए वहां जल नहीं पहुंच पाया या कहीं और उन्होंने अपना मार्ग बदल लिया, तो बाद में फिर वो डेल्टा क्या हो, जा, हो जाते हैं, अवरोधित हो जाते हैं, ठीक है। एक है परित्यक्त डेल्टा। परित्यक्त डेल्टा सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल है मार्ग बदलने वाले डेल्टा का, यानी ऐसी नदी जो पहले एक, एक मार्ग से बदल आ रही थी और वहां पर डेल्टा का फॉर्मेशन हो रहा था, फिर उस नदी ने अपना मार्ग बदल दिया, तो वो जो डेल्टा छूट गया उसे परित्यक्त डेल्टा कहते हैं। और गंगा नदी वाली जो हमने बात की थी वो परित्यक्त डेल्टा का बेस्ट एग्जाम्पल है, ठीक है, सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल है हुगली वाले हिस्से पर, ठीक है। और क्षीणाकार इसलिए कह सकते हैं क्योंकि इसके बाद तो वहां पर डेल्टा आगे बढ़ ही नहीं पा रहा, रुक गया, इसलिए आप उसे क्षीणाकार भी कह सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हमने क्या जाना, डेल्टा के प्रकारों के बारे में समझा, कौन कौन से डेल्टा हो सकते हैं, इनका फॉर्मेशन कैसे होता है, क्यों उन्हें इनकी आकृति के आधार पर ऐसे नाम इन्हें दिए गए हैं, ठीक है। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक आप सभी पढ़ते रहें, रिवीजन करते रहें। शुक्रिया।